अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम इनसाइड हिस्ट्री। मैं हूं नदीम डार और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में हमने करारदाद मकासद तक बात की थी, करारदाद मकासद कैसे मुरत्तब हुई। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस सौ छप्पन का आइन कैसे मुरत्तब हुआ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब।
वालेकुम सलाम।
डॉक्टर साहब, पिछले प्रोग्राम में आपने करारदाद मकासद तक लोगों को बताया था। करारदाद मकासद के बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ छप्पन का आइन कैसे मुरत्तब हुआ, उसकी तफसीलात बताइएगा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डार साहब, करारदाद मकासद जैसी भी थी, लेकिन इसने कदामत परस्तों को, जो कि इस्लामी निज़ाम का नारा जिन्होंने लगाया था कि पाकिस्तान में इस्लामिक निज़ाम नाफिज़ होना चाहिए, उनको कुछ थोड़ा बहुत सेटिस्फाइड किया।
जी
वो ये समझते थे कि जिद्दत पसंद लोग भी अब जो है पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम के नफाज के लिए अब राज़ी हो गए हैं।
सही। हम्म हम्म।
उलमा के नज़दीक ये बहुत अहम बात थी जिसकी रू से जिद्दत पसंद सियासतदानों ने इस्लाम के सियासी असूलों को अपनाने का वादा कर लिया था।
सही। सही है।
उसके बाद 12 मार्च 1949 को दस्तूर साज़ असम्बली ने करारदाद मकासद पास की,
हम्म हम्म। सही।
जो एक 24 रुकनी कमेटी थी जिसे करारदाद मकासद की रोशनी में बुनियादी असूल वज़ा करने थे।
हम्म हम्म। सही।
ये 24 रुकनी कमेटी जो थी, इसके ये ज़ुम्मे काम था कि वो आइंदा का लाहे अमल तैयार करे और एक कॉन्स्टिट्यूशन को मुरत्तब करे और कॉन्स्टिट्यूशन को बनाए।
सही।
इस काम के लिए एक बुनियादी असूलों की कमेटी बनाई गई जिसे बेसिक प्रिंसिपल कमेटी कहते हैं।
सही।
उसकी आगे से तीन कमेटियां बनाई गईं। एक कमेटी अकलियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी सिफारिशात पेश कर रही थी और एक कमेटी बुनियादी हकूक़ कमेटी बन गई और इसी तरह एक इस्लामी तालीमात का बोर्ड बनाया गया।
हम्म हम्म। सही। हम्म हम्म। सब डिवीज़न होगी ना?
यस, ये जो बुनियादी असूलों की कमेटी थी, इसने जून उन्नीस सौ उनचास में एक इस्लामिया बोर्ड तश्कील दिया, जिसमें मौलाना सैयद सलमान नदवी, मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब, डॉक्टर हमीदुल्लाह, मुफ्ती जाफ़र हुसैन, प्रोफेसर अब्दुल खालिक, ये ढाका में रहते थे, और मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी ये शामिल थे, वो बोर्ड के सेक्रेटरी मुकर्रर किए गए।
जी। सही। हम्म हम्म। सही। हम्म हम्म। सही। हम्म हम्म। अच्छा।
तो इसके बावजूद डार साहब जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में एक गैर मामूली ताख़ीर हुई और अवाम इससे तंग आ गए।
हम्म
अवाम का मुतालबा ज़ोर पकड़ने लग गया कि ये कॉन्स्टिट्यूशन क्यों नहीं बन रहा।
सही। हम्म
तो उसके ऊपर फिर ये जवाज़ पेश किया गया कि इस्लामी निज़ाम के तहत इस कॉन्स्टिट्यूशन को ढालने के लिए बहुत सारे उलमा से मुशावरत करनी पड़ती है और इस्लामी असूलों के मुताबिक उस के बारे में रहनुमाई लेनी पड़ती है, जिसकी वजह से ये कॉन्स्टिट्यूशन में एक गैर मामूली ताख़ीर हो रही है।
हम्म सबको एतमाद भी लेना पड़ता है।
हाँ, लेकिन असल में ये बात नहीं थी।
हम्म
असल में बात जो थी वो इक़्तिदार की थी कि इक़्तिदार की जंग थी।
सही। हम्म
ईस्ट पाकिस्तान में रहने वाले समझते थे मुकन्ना कैसी बननी चाहिए, कितनी हमारी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, हमें वज़ीर आज़म बनेंगे कि नहीं बनेंगे, हमारा सदर होगा कि नहीं होगा।
हम्म
मगरबी पाकिस्तान वाले समझते कि हमारी सुप्रीमेसी होगी कि नहीं होगी, इस पे लड़ रहे थे।
ये ख्वाजा नाज़िमुद्दीन से शुरू हुआ था डॉक्टर साहब?
यस, ये ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब से शुरू हुआ, जैसे कि हमने पिछली किस्त में भी इसका तफसील से जायज़ा लिया था कि रस्सा कशी कैसे शुरू हुई और रेशा दवानियाँ जो है सियासतदान आपस में कैसे लड़ते रहे।
जी। हम्म
तो ये तफसील से हमने पहले पिछली किस्त में ज़िक्र कर लिया है। तो उसके बाद ये हुआ कि बुनियादी प्रिंसिपल कमेटी जो है उसने अपनी रिपोर्ट पेश की। लिहाजा बेसिक प्रिंसिपल जो कमेटी थी उसमें ये तय पाया था कि सदर मुमलकत का मुसलमान होना ज़रूरी नहीं है।
अच्छा।
इसी तरह वज़ीर आज़म और उसकी काबीना जो है वो मुकन्ना जो पार्लियामेंट, जिसे मुकन्ना का मतलब पार्लियामेंट, इसके दोनों ऐवानों के सामने जवाबदेह थी।
सही है।
अगर किसी एक ईवान में वो एतमाद हासिल ना कर सकती तो उसे इक़्तिदार से अलग होना पड़ता था।
हम्म
मुकन्ना के दो हिस्से हैं, उसमें जो ऐवान बाला है उसमें तमाम यूनिटों को बराबर नुमाइंदगी देने का फ़ैसला किया गया और ऐवान ज़रीं में आबादी की बुनियाद पर नुमाइंदगी का असूल अपनाया गया।
जी। सही।
तो दोनों ऐवानों के अरकान की तादाद इस रिपोर्ट में पेश ही नहीं की गई।
अच्छा।
सो कानून साजी और बजट के सिलसिले में दोनों ऐवानों को बराबर इख्तियारात हासिल थे, लेकिन सदर मुमलकत और वुज़रा की तरह मुकन्ना के अरकान भी किसी अदालत में नहीं बुलाए जा सकते थे।
सही है। अच्छा।
लियाकत अली ख़ान साहब ने इसका बड़ा तफसील से जवाब दिया और ये बुनियादी प्रिंसिपल्स रिपोर्ट जो थी इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहस शुरू हो गई कि ना ये इस्लामी है ना ये जमहूरी है।
सही है।
लोगों ने इसको एक किस्म का रद्द कर दिया कि इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके ऊपर कोई बहस की जा सके या ये जो मुस्तकबिल का कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा उसमें किसी तरह भी मुआवन साबित नहीं हो रही।
हम्म अच्छा।
लिहाजा फिर उलमा की एक उलमा ने एक अपनी सिफारशात पेश की जिसे बाईस उलमा की सिफारशात कहा जाता है। लिहाजा लियाकत अली ख़ान साहब ने ये फरमाया कि उन्नीस सौ इक्यावन तक ये बुनियादी असूलों की जो कमेटी है बेसिक प्रिंसिपल की, ये अपनी सिफारशात मुरतब करे और फिर ये सिफारशात मुरतब करके 1951 तक वो जो है वो पेश कर दे ताकि एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया जाए।
सही है।
जो गैर मामूली ताख़ीर हुई कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती।
सही है।
अच्छा, 21 जनवरी से 24 जनवरी 1951 तक कराची में एक इजलास मुनक्किद किया और 22 नुकात पर इत्तफ़ाक़ करके उसे शाया करवाया गया।
सही है। हम्म हम्म।
जिन 22 नुकात पर इत्तफ़ाक़ राय किया गया उनमें से कुछ ऐसे थे, मिसाल के तौर पर खुदा की हाकमियत आला, मुल्क के तमाम कवानीन कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर बनाए जाएंगे, रियासत की बुनियाद जुग़राफ़ियाई, लसानी और नस्ली तअस्सुबात पर रखने की बजाय इस्लामी नस्बुलैन की बुनियाद पर इत्तिहाद मिल्लत पर रखी जाएगी।
अच्छा।
रियासत की ख़ारजा पॉलिसी मिल्लत इस्लामी के इत्तिहाद की बुनियाद पर तश्कील दी जाएगी और इसी तरह रोटी, कपड़ा, मकान और तिब्बी इमदाद और तालीम ये तमाम लोगों को हासिल होगी
अच्छा।
और बेरोज़गारों की कफ़ालत की ज़िम्मेदारी भी रियासत के पास होगी और इज़्ज़त, माल, दौलत इसका जो है वो रियासत जो है वो उसका ख़याल करेगी, ज़िम्मेदार होगी।
हम्म हम्म। ज़िम्मेदार होगी। जी।
कानून के तहत दिफा का दिफा के मौके दिए जाएंगे, बग़ैर किसी जुर्म के किसी अदालत के फ़ैसले के किसी को भी जो है वो सज़ा नहीं दी जाएगी।
हम्म हम्म। सही।
इस्लाम के तस्लीम शुदा फ़िरक़ों को हक़ होगा कि वह कानून के अंदर के कानून की हदूद के अंदर रहते हुए अपने मज़हब का प्रचार करें, यानी अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ इसमें डिटरमिन कर लिया गया।
सही है।
मुल्क के गैर मुल्की जो बाशिंदे थे उनको हदूद के अंदर रहते हुए अपनी अपनी जो मज़हब हैं उनके मुताबिक प्रचार करने का पूरा हक़ होगा, यानी अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होगा, मज़हबी आज़ादी होगी, बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा।
अकलियतों का तहफ़्फ़ुज़ आ गया। सही। जी जी।
ये जो है ये उलमा के कमेटी के वो बाईस नुकात थे जो उन्होंने पेश किए। फिर बुनियादी असूलों की जो कमेटी थी उसने 22 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन को ख्वाजा नाज़िमुद्दीन के ज़माने में अपनी सिफारशात पेश की।
अच्छा। जब वो वज़ीर आज़म थे।
जब ख्वाजा नाज़िमुद्दीन वज़ीर आज़म थे तो ख्वाजा नाज़िमुद्दीन के ज़माने में बेसिक प्रिंसिपल कमेटी की रिपोर्ट जो है वो पेश की गई।
सही।
और सदर मुमलकत के लिए मुसलमान होना लाजमी करार दिया गया, लेकिन सदर का इंतखाब मरकज़ी मजलिस कानून साज़ के दोनों ईवानों के मुश्तरका इजलास में करना था।
सही है। सही है।
इसके बाद सदर मुमलकत ना तो मजालिस कानून साज़ का रुकन हो सकता था, ना उनके सामने जवाबदा था।
हम्म हम्म।
इसके ओहदा की मुद्दत भी पाँच साल तजवीज़ की गई। उसे इस दौरान न किसी अदालत में तलब किया जा सकता था, न उसके ख़िलाफ़ अदालती चाराजोई हो सकती थी, यानी सदर ममलकत को इम्यूनिटी हासिल थी।
सही।
मुकन्ना के दोनों ऐवान तजवीज़ किए गए और नशिस्तों की तखसीस के लिए मशरकी व मगरबी पाकिस्तान के दरमियान मसावात के असूल को अपनाया गया।
सही।
यानी मशरकी पाकिस्तान को साठ सीटें दी गई, पंजाब को ट्वेंटी सेवन, इसी तरह सिंध को आठ, सरहद को छः और कबायली इलाका जात को पाँच, बहावलपुर की रियासत को चार, बलोचिस्तान को दो, बलोचिस्तान की रियासतों को दो, खैरपुर को दो, वफाकी दारुल हुकूमत को चार और इस तरह कुल एक सौ बीस अरकान दोनों अवान बाला में।
सही। सही।
और जो अवान ज़ेरी था उसमें मशरकी पाकिस्तान को दो सौ, पंजाब नब्बे, सिंध थर्टी, बलोचिस्तान फाइव, बलोच रियासतें भी फाइव, सूबा सरहद पच्चीस, कबायली इलाका जात सत्रह, बहावलपुर तेरह, खैरपुर चौदह, वफाकी दारुल हुकूमत ग्यारह और कुल अरकान की तादाद चार सौ तजवीज़ की गई।
अच्छा। हम्म हम्म। सही। हम्म हम्म। सही है। सही।
पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान यानी इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान तजवीज़ किया गया।
सही।
और इसके बाद फिर वज़ीर आज़म जो है उसकी तकर्री और तैनाती का तरीक़ाकार वज़ा किया गया।
सही।
और फिर अदालतों को जो जुडिशरी थी उसको भी अपना काम करने के लिए एक राय तजवीज़ दी गई, लेकिन अदालतों को उतने इख्तियारात तजवीज़ नहीं किए गए जितने कि मुकन्ना को या काबीना को या अदालतों को अलग अलग होने चाहिए थे।
हम्म हम्म। सही है।
तो इस तरह बहुत सारी रुकावटें वो हुई और उसके बाद फिर सियासी रसा रस्साकशी शुरू हो गई। तो लियाकत अली ख़ान की वफ़ात के बाद फिर कुछ ऐसे नाम हमारे सामने आते हैं, मिसाल के तौर पे मलिक ग़ुलाम मोहम्मद, फिर उसके बाद आप सिकंदर मिर्ज़ा, फिर उसके बाद हुसैन शहीद सोहरवर्दी, फिर उसके बाद फ़िरोज़ ख़ान नून और उसके बाद फिर कई नाम और थे।
हम्म हम्म।
बेसिक प्रिंसिपल कमेटी की रिपोर्ट जो थी उसके बाद फिर भी लोग मुतमईन नहीं ना थे। सो बुनियादी असूलों की कमेटी की रिपोर्ट पर ना बंगाल मुतमईन था, ना पंजाब, ना उलमा मुतमईन थे और ना जदीदियत के हामी।
हम्म हम्म। सही है।
सो एक तरफ ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब जो कदामत पसंदों के साथ थे और दूसरी तरफ उलमा की तरफ से तनकीदी जायज़े, तनकीदी तबसरे किए जा रहे थे।
सही है।
सियासतदानों में ना लीगी मुतमईन थे, ना हिज़्ब मुखालिफ के लोग इससे मुतमईन थे।
हम्म हम्म।
लिहाजा इसके जो नशिस्तों की तकसीम थी वो भी किसी सूरत में लोगों को कबूल नहीं थी। ऐवान बाला का इंतख़ाब मुख्तलिफ़ सूबों की मजालिस कानून साज़ को करना था, वो उसके ऊपर भी लोग जो है वो मुतमईन नहीं थे।
सही है। हम्म।
इख्तियारात की तकसीम के ऊपर भी सदर का इंतख़ाब और काबीना के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीकों की सूरत में ऐवान का मुश्तरका इजलास बुलाने की तजवीज़ दी गई थी, इसके ऊपर भी लोग जो हैं वो मुतमईन नहीं थे।
सही है।
तो लिहाजा पहली दस्तूर साज़ असम्बली जो थी उसको तहलील कर दिया गया।
हम्म हम्म।
चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को मलिक ग़ुलाम मोहम्मद जो कि गवर्नर जनरल थे, उन्होंने दस्तूर साज़ असम्बली को तहलील कर दिया।
सही है। अच्छा।
तो ये जो बुनियादी असूलों की कमेटी थी और जो आइन साज़ी की जितनी भी कोशिशें थीं वो सारी ख़त्म हो गई और फिर दूसरी कानून साज़ असम्बली जो है उसकी तश्कील के लिए कोशिश शुरू हो गई।
हम्म।
और फिर उन्होंने जो पाकिस्तान के अमेरिका में सफ़ीर थे मोहम्मद अली बोगरा, उनको वज़ीर आज़म बना दिया।
ठीक है। हम्म। अच्छा।
और मोहम्मद अली बोगरा ने फिर एक बोगरा formula पेश किया।
अच्छा डॉक्टर साहब, Mohammad Ali Bogra formula था क्या?
असल में ये इख्तियारात की जंग थी जो कि ख्वाजा नाज़िमुद्दीन और मलिक ग़ुलाम मोहम्मद के दरमियान शुरू हो गई।
हम्म हम्म। सही।
जैसा कि हमने पहले भी ज़िक्र किया था कि जब लियाकत अली ख़ान की वफ़ात के बाद मलिक ग़ुलाम मोहम्मद को गवर्नर जनरल बनाया गया है तो वो उसी तरह के इख्तियारात इस्तेमाल करते थे जो कि कायद आज़म इस्तेमाल करते थे। चूँकि कायद आज़म फ़ादर ऑफ़ नेशन थे, इसलिए ज़्यादातर इख्तियारात वो इस्तेमाल करते थे।
हम्म हम्म।
वज़ीर आज़म के पास इतने इख्तियारात इख्तियारात तो थे लेकिन वो इस्तेमाल नहीं करते थे।
सही।
चूँकि ख्वाजा नाज़िमुद्दीन जब प्राइम मिनिस्टर बन गए लियाकत अली ख़ान की वफ़ात के बाद, तो वो इख्तियारात को उस तरह इस्तेमाल करने लग गए। तो इस तरह मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने वो इख्तियारात कायद आज़म की तरह इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। तो बाकायदा तौर पर उनके इख्तियारात को कम करने के लिए असम्बली में करारदाद पेश की गई, जिसमें रातों रात जो है वो ख्वाजा मलिक ग़ुलाम मोहम्मद के इख्तियारात कम कर दिए गए।
अच्छा। अच्छा।
अब मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने उनसे बदला लेने के लिए दस्तूर साज़ असम्बली को तोड़ दिया और उन्होंने वहाँ पर अपना नुमाइंदा यानी कि जो अमेरिका में पाकिस्तान का सफ़ीर था मोहम्मद अली बोगरा, उसको बुलाकर और जो है वो वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया और फिर एक आर्डिनेंस जारी कर दिया जिस आर्डिनेंस के तहत दूसरी कानून साज़ असम्बली बनानी थी।
अच्छा। सही।
लिहाजा मोहम्मद अली बोगरा को ये हुक्म दिया गया था और दूसरी दस्तूर साज़ असम्बली के लिए कोशिशें करें। फोर्टीन अक्टूबर 1954 को मोहम्मद अली बोगरा साहब ने ऐलान किया कि दस्तूर का ड्राफ्ट मुकम्मल है और दस्तूर साज़ असम्बली से इसको पास करवाने का सिर्फ इक़दाम रह गया है।
सही। सही।
लिहाजा गवर्नर जनरल मलिक ग़ुलाम मोहम्मद ने सताईस अप्रैल 1955 को एक आर्डिनेंस जारी किया जिसके तहत 80 अरकान पर मुश्तमिल एक दस्तूरी कन्वेंशन तलब करने का ऐलान किया गया।
हम्म हम्म। सही है।
हाँ जी, दूसरी दस्तूर साज़ असम्बली का इजलास सात जुलाई 1955 को मरी में हुआ और उस असम्बली में मुस्लिम लीग को 26 नशिस्तें मिली।
अच्छा। हम्म हम्म।
वो सबसे बड़ी जमात थी, लेकिन 80 के अरकान में से सादा अक्सरियत भी हासिल न कर सकी।
अच्छा।
जैसे कि मैंने अभी कहा कि अस्सी अरकान पर मुश्तमिल जो है वो ऐवान बनाया गया था।
हम्म हम्म।
इसी तरह मशरकी पाकिस्तान से मुत्तहिदा महाज़ यानी यूनाइटेड फ्रंट को 16, अवामी लीग को 12, ये अवामी लीग वही है जो मुजीबुर रहमान साहब की बाद में जमात थी और जिसमें हुसैन शहीद सुहरावर्दी भी इसी अवामी लीग में शामिल थे।
अच्छा। अच्छा। सही।
और इस तरह फिर वो जो मगरबी पाकिस्तान का क़याम है उसमें one unit बनाया गया।
हम्म हम्म।
मगरबी पाकिस्तान को कायम करने के लिए one unit बनाया गया।
सही।
मोहम्मद अली बोगरा साहब जो है वो उनका ज़्यादातर वक्त जो है वो अमेरिका में गुज़रा था। वो पिछले छः साल से तो अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर थे, लिहाजा वो यहाँ की चीज़ों को मुकम्मल तौर पर जानते भी नहीं थे कि किस तरह का दस्तूर होना चाहिए।
सही। हम्म हम्म।
और उनका जो उनकी जो वज़ारत थी उस दौरान भी मिसाल के तौर पर खुराक की किल्लत हो गई, को खुराक की किल्लत को पूरा करने के लिए वो जुट गए और बहुत सारे दूसरे काम थे जिनकी वजह से उनको, लेकिन इसके बावजूद जो आर्डिनेंस के तहत हुकूमत बनाई गई थी उस आर्डिनेंस के तहत मशरकी पाकिस्तान में भी एक बेचैनी पाई जाती थी।
हम्म हम्म। सही।
और इसी तरह की बेचैनी जो है वो मगरबी पाकिस्तान में भी पाई जाती थी कि उसमें से उतने लोग नहीं चुने गए जितने लोग तसव्वुर किए जाते थे। यानी दस्तूर साज़ी का काम इतना सुस्त रवी से हो रहा था कि मुल्क के अवाम इससे सख्त गैर मुतमईन थे।
सही।
बाज़ जमातें इस मसला पर अवामी तहरीकें चला चुकी थी और हमेशा यही कहा जाता था कि बहुत जल्द एक अबूरी दस्तूर दिया जाएगा, लेकिन अवामी हलकों ने उसे एक स्टंट करार दिया।
सही।
अच्छा, चनाचे अक्टूबर 1953 को मोहम्मद अली बोगरा ने अपनी तरफ से एक मुतनाज़ अमूर के बारे में एक फार्मूला पेश किया गया जिसे दस्तूर साज़ असम्बली में मंजूर कर लिया। इस फार्मूला में इन बातों को पेश किया गया जिस पर अब तक इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सका था।
अच्छा।
मसलन ये कि रियासत का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होगा और दस्तूर का आगाज़ करारदाद मकासद से किया जाएगा।
हाँ। हम्म हम्म।
रियासत की हर पॉलिसी और हर सरगर्मी सरगर्मी को करारदाद मकासद के ताबे रखा जाएगा।
सही।
मौजूदा कवानीन को कुरान और सुन्नत के मुताबिक ढाला जाएगा।
हम्म हम्म।
ताहम मुआशी अमूर को 25 साल के लिए इस्लामी असूलों के इतलाक़ से बालातर रखा गया और ये बात तय की गई कि पाकिस्तान ने पाकिस्तान में पार्लिमानी जमहूरियत होगी और वो दौलत मुश्तरका में शामिल रहेगा।
सही।
मुतनाज़ अमूर के बारे में मोहम्मद अली फार्मूला भी कुछ असूलों पर मबनी था। मिसाल के तौर पर फ़ेडरल पार्लियामेंट का ऐवान ज़रिए तीन सौ अरकान पर मुश्तमिल होगा, जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान को एक सौ पैंसठ नशिस्तें मिलेंगी और एक सौ पैंतीस नशिस्तें मगरबी पाकिस्तान को।
सही।
तो इस तरह ऐवान बाला के पचास अरकान पर मुश्तमिल होगा, जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान को दस और मगरबी पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ सूबों को चालीस नशिस्तें दी जाएंगी।
हम्म हम्म।
और इन तमाम अमूर को हल करने के लिए मुल्क के दोनों बाजुओं के हाज़िर अरकान की तादाद कम अज़ कम तीस फ़ीसद होगी और ये ज़रूरी होगा पार्लियामेंट का पास करदा कानून जो है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो।
हम्म। सही।
इसके तहत फिर मशरक़ी पाकिस्तान में इंतखाबात हुए और मशरक़ी पाकिस्तान में इंतखाबात के बाद मुस्लिम लीग के सरबराह वज़ीर आला नूरुल अमीन थे। उसके मुकाबले में तमाम जमातों ने एक मुत्तहिदा महाज़ कायम किया और इस महाज़ में अहम तरीन जमातें जैसे अवामी लीग और क्रिश्चियन इस्लामिक पार्टी, अवामी लीग के सूबाई कायद मौलाना बशानी और मरकज़ी कायद सोहरवर्दी थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इस तरह मार्च 1954 में इंतखाबात के बाद मशरक़ी पाकिस्तान असम्बली ने 309 नशिस्तें हासिल कर ली।
सही।
इस तरह की जो रस्साकशी थी मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान में, इससे भी लोग सेटिस्फाइड ना थे और फिर उसके बाद एक नया कानून पेश किया गया जिसे one unit कहा जाता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, Mohammad Ali Bogra formula आपने तफसील से बता दिया, one unit का जो क्या मामले में आया ये क्या था? हम्म हम्म।
असल में बात यही है डार साहब कि जो मगरबी पाकिस्तान है वो भी सेटिस्फाइड नहीं था और मशरक़ी पाकिस्तान भी सेटिस्फाइड नहीं था।
Mohammad Ali Bogra formula से।
किसी भी तौर पे जब 1947 से लेकर अब तक अपने अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की दोनों जो है वो सूबे कोशिश कर रहे हैं, तो जो मोहम्मद अली बोगरा ने फार्मूला दिया है उसके तहत जो इलेक्शन हुए ईस्ट पाकिस्तान में वो आपके सामने है, लेकिन इसके बावजूद लोग खुश नहीं थे।
अच्छा। सही।
तो लिहाजा उन्होंने ये सोचा कि जो मगरबी पाकिस्तान है उसको एक यूनिट बना दिया जाए, One unit, और one unit हो मशरक़ी पाकिस्तान, लिहाजा फिर मुतनासिब नुमाइंदगी दी जा सकती है, फिर इसमें इक्वल नुमाइंदगी हो सकती है, इससे मसाइल हल हो सकते हैं।
जी। one unit. सही। सही। बिल्कुल सही है।
दस्तूर साज़ी के रास्ते में जो मुश्किलात हायल थीं उनमें से अहम तरीन मुकन्ना में मुख्तलिफ़ सूबों की नुमाइंदगी का मसला था।
सही।
पाकिस्तान की 56 परसेंट आबादी सिर्फ एक सूबा मशरक़ी पाकिस्तान में थी और बकाया 44 परसेंट चार सूबों में।
सही।
अगर आबादी को ही नुमाइंदगी का मेयार मुकर्रर किया जाए तो मशरक़ी पाकिस्तान को असम्बली में मुस्तकिल तौर पर अक्सरियत हासिल होती थी।
सही।
सो मगरबी पाकिस्तान में मौजूद सूबे और रियासतें इक़्तिदार पर मशरक़ी पाकिस्तान के मुस्तकिल कब्ज़ा से ख़ाइफ़ थी।
अच्छा।
लिहाजा इस चीज़ को हल करने के लिए Mohammad Ali Bogra formula में दो ऐवानी मुकन्ना का जो नक्शा पेश किया गया था, इसमें ऐवान बाला में मशरक़ी पाकिस्तान को 10 और मगरबी पाकिस्तान को 40 नशिस्तें देने का ऐलान किया गया था।
सही। सही।
और इसी तरह ऐवान ज़ेरी में मशरक़ी पाकिस्तान को एक सौ पैंसठ और मगरबी पाकिस्तान को एक सौ पैंतीस सीटें देने का पर इत्तफ़ाक़ हुआ था।
हम्म।
लेकिन मगरबी पाकिस्तान की ये जो आबादी थी इसके ऊपर पूरी तरह मुतमिन नहीं थी।
जी। सही।
सो दस्तूर साज़ असम्बली को बरतरफ करने के बाद मलिक ग़ुलाम मोहम्मद के हाथ बहुत मजबूत हो गए थे और उन्होंने मोहम्मद अली बोगरा को मगरबी पाकिस्तान की वहदत कायम करने की तरफ तेज़ी से इकदाम करने पर आमादा कर लिया।
हम्म। सही।
लिहाजा मोहम्मद अली बोगरा ने 22 नवंबर उन्नीस सौ चौवन को रेडियो पाकिस्तान से एक ऐलान करवाया कि पूरे मगरबी पाकिस्तान को एक सूबा बनाया जाएगा और इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ सूबाई असम्बलियों से मंजूरी हासिल की जाएगी।
हम्म। अच्छा।
गवर्नर जनरल का खसूसी असर रसूख इस बात के लिए काफ़ी था कि सूबों से यह तजवीज़ पास करवा ली जाए।
सही।
लिहाजा कौमी असम्बली में मोहम्मद अली बोगरा की दूसरी वज़ारत में सैयद हसन शहीद सोहरवर्दी वज़ीर वज़ीर कानून थे। उन्होंने one unit की तश्कील के लिए एक बिल का मसवदा तैयार किया और उसे नई दस्तूरिया के इजलास मरी में मुनक़्क़िदा 1955 में इसको पेश कर दिया।
सही। सही।
असम्बली में पंजाब को 40 फ़ीसद नशिस्तें दी गईं, हालांकि उसकी आबादी मगरबी पाकिस्तान की कुल आबादी का 56 परसेंट थी।
सही।
इस तरह ये one unit मंसूबा भी नाकाम रहा। मगरबी पाकिस्तान में डॉक्टर खान साहब की वज़ारत कायम हुई।
हम्म।
डॉक्टर खान साहब ये वही थे जो वली खान के बड़े भाई थे। लेकिन one unit बनने के बाद भी चूँकि अवाम जो है वो खुश नहीं थे, क्योंकि मगरबी पाकिस्तान जब one unit बना, डॉक्टर खान साहब उनकी वज़ारत कायम हो गई, जिन्होंने बाद में रिपब्लिकन पार्टी भी बनाई, तो वो मुस्लिम लीग से एक अलग धड़ा कायम हो गया।
अच्छा। हम्म।
आइंदा आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि, कि किस तरह रिपब्लिकन पार्टी ने इस सियासत को आ, किया और मलिक ग़ुलाम मोहम्मद के बाद आ, जो गवर्नर जनरल थे आ, सिकंदर मिर्ज़ा, उन्होंने उसको किस तरह सपोर्ट किया और इस तरह एक नई सियासत शुरू हो गई।
जी जी।
तो इस तरह ये जो बोगरा formula है ये भी कामयाब ना हो सका और फिर अल्टीमेटली चौधरी मोहम्मद अली के ज़माने में 1956 का आइन जो है वो पास किया गया।
यानी कि ये Mohammad Ali Bogra formula है, ये भी बुरी तरह नाकाम हो गया।
ये भी बुरी तरह नाकाम हुआ। उसकी वज़ारत बनी, डॉक्टर खान साहब की वज़ारत बनी one unit के तहत, लेकिन फिर उसके बाद 1956 में जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन बना।
बिल्कुल सही है। जी जी। जी डॉक्टर साहब, आज के प्रोग्राम के लिए बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि आज डॉक्टर साहब ने 1956 के आइन से पहले Mohammad Ali Bogra formula और one unit के बारे में बड़ी डिटेल के साथ आपको बताया। आगे जाके हम बात करेंगे कि 1956 और उन्नीस सौ बासठ का आइन ये कैसे मुरतब हुआ, ये डॉक्टर साहब से जानेंगे। तब तक के लिए मुझे और डॉक्टर साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।